प्रधान मंत्री आवास योजना ये वो योजना है जो गरीब परिवारों को जोपड़ी कच्चे मकान से पक्के मकान में पहुचाती है लेकिन क्या वास्तव में ग्रामीन छेत्रों में पात्र हितरगाहियों को इसका लाब मिल पा रहा है या फिर ग्रामीन पंचायतों में प्रधानमंत्री आवास योजना में कोई गड़बर जाला चल रहा है ताजा मामला राइसिंजले के बेगम गंज जत्पत पंचायत के ग्राम पंचायत मोईया के खामखेडा का है जहां गाव के लोगों ने प्रधानमंत्री आवास लोजना में मनमानी सहित आवास लाने के नाम पर पैसे लेने का ग्रामीनों ने आरोप लगाया है इसकी शिकायत ग्रामीनों द्वारा करेक्टर तक से की गई है दुरसल खामचेड़ा के गाउ के लोगों का कहना है कि उन्हें प्रथानमंत्री आवास रोजना का लाप देने का लालच देकर उनसे पंचाट के रोजगार सहायक ने पैसो की मांगती तो कुछ लोगों ने पैसे भी दिये हैं और ग्रामीनों ने ये भी कहा कि आप लोगों का आवास आगया है और कच्छे मकान तोड़ लीजिए जिसके बाद गाउ के कुछ लोगों ने तो अपने मकान भी तोड़ दिये और बाद भी उनको आवास का लाप उती नहीं मिला इसी पूरे मामले को लेकर दरदनों ग्रामीनों ने जिलामों ख्याले पहुँचकर रायसें कलेक्टर के नाम ग्यापंदी सौपा और पीएम अवास योज़ा की जाच की मांगी है तो वहीं वरिष्ट दिकायों ने ग्रामीनों की शिकायत पर जाच के आदेश भी दिये हैं अब देखना ये है कि इस पूरे मामले में ग्रामीनों के आरोप पर की गई शिकायत की कब तक और जाच और कारवाई हो पाती है वर अगर शिकायत की जाते हैं तो सत्य लोग कहते हैं अगर तुम कर आप कलो जादा इसके तो बीवी बच्चे भी काम के ने रहेंगी तुमारी हमाना ने लेट रंग ने कुटी और हमाई बहु बिकलान हमा के लिका का करें बाल बच्चे पाले के हम घर बना देख ये तीन परिवारित की सी जोपडी में रह रहा है हमारे कि मतलब राजेश मजबूत देवराज की सबकी डरी हैं यहाँ हो प्यल के दएके उधेरो बना हम भाई हम उनकार रहा है कुटी सने अब कर देख का हिरा कुटी से पैसी में से सोई लेला है कि हो देख बगार पाइसा से का हो रहा है और यह जोग पांच-बाचछा जालेला है दो तीन जानों से वार आई है नहीं हो रहा है द्याका छू लूगार आप कहते हैं नहीं आपे आई हैं नहीं हो रहा है